नमस्कार सभी को, आप सबका स्वागत है Arunachal Today न्यूज़ चैनल में। आप सबने देखा होगा हाल ही में ही हमारे स्टेट के गवर्नमेंट स्पोक पर्सन Nyamar Karbak जी हमारे पड़ोसी प्रदेश के असम के चीफ मिनिस्टर हेमंत बिस्वा शर्मा से उनके मीटिंग हुआ था और सुनने में काफ़ी इश्यूज़ में उन्होंने बात की और पर्टिकुलरली हम फोकस करना चाहेंगे बाउंड्री इशू, जो बॉर्डर इशू जो रहता है, बाउंड्री इशू Arunachal और असम, तो उसमें भी बात हुआ है, सुनने में आया। तो चलिए सीधे सर से मिलते हैं और जानते हैं कि एग्जैक्टली कौन कौन से मुद्दे में बात हुआ है और क्या क्या बातें हुई हैं। सर आपका स्वागत है Arunachal Today न्यूज़ चैनल में। और Sir हम जानना चाहेंगे जो हाल ही में आपका मीटिंग हुआ सीएम असम से, तो क्या क्या बातें हुई उस जो थोड़ा बता दीजिए।
Thank you. स्पेशली इस बार जब हम असम सीएम के पास गए थे, तीन मुद्दा को लेके गए थे on request of honourable MLA Likabali Shri Kardo Nyigyor ji. Assam में uh, जो असम और Arunachal uh, uh, का जो बाउंड्री इशू को लेकर एक पीएमजीएसवाई रोड में एक कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, उसको लेके हमने चर्चा किया ऑनरेबल सीएम के साथ।
जी।
And at the same time Malini जो मंदिर है उसमें एक मेला ग्राउंड है। मेला ग्राउंड में जो परमानेंट Arunachal गवर्नमेंट के द्वारा Kardo Nyigyor साहब कंस्ट्रक्शन कुछ करना चाहते हैं, उसमें असम गवर्नमेंट के साइड से थोड़ा आपत्ति था, तो उस पर हमने चर्चा किया। और दूसरा नेशनल हाईवे में एक असम और Arunachal के बाउंड्री में एक बहुत बड़ा नाला है जो सर्दियों में पानी से भर जाता है और गर्मियों में पानी से भर जाता है, और उस नाले को किस प्रकार गाय नदी तक ले जाके किस प्रकार से उस नाले को एक सोल्यूशन निकाला जाए जिससे कि असम और Arunachal के लोगों को राहत मिले। तो I am very happy कि we are very lucky, we are very fortunate that we are having two representative in our state, in Assam also, in Arunachal also, Shri Pema Khandu साहब और हेमंत बिस्वा शर्मा जी। एक बहुत ही अच्छा तालमेल के साथ बाउंड्री इशू को सच सही मायने में they are ready to address. And uh, from Assam side also lots of uh, uh, this thing are going on. Officially there are workings are going on. From Arunachal side also going on. Or on my personal view also, that day also I uh, uh, put this uh, across to Honorable Assam CM also. Assam CM में हमारा तीनों चीज़ों को बहुत ही गंभीरता से सुना और उन्होंने डायरेक्शन भी दिया कि आने वाले नेक्स्ट साल में कुछ पैसा असम गवर्नमेंट की तरफ से भी वो रखेंगे ताकि वो नाला को भी किस प्रकार से गाय नदी तक पहुंचाना है उसका भी वो सोल्यूशन निकालेंगे। और जो मेला ग्राउंड में जो कंस्ट्रक्शन में जो ऑब्स्टेकल है उसे भी वो नहीं करने का हिदायत देने का उन्होंने बात किया है। और पीएमजीएसवाई रोड जहाँ में कॉन्फ्लिक्ट है उस जगह को थोड़ा छोड़कर जहाँ जहाँ कॉन्फ्लिक्ट नहीं उसको काम को उन्होंने आगे बढ़ाने के लिए कहा है और आने वाले समय में इस इशू को भी सॉल्व करने के लिए बात कही है।
तो सर ओवरऑल देख सकते हैं जो तीन मुद्दा आपने लिया तो कहीं ना कहीं बाउंड्री इशू से ही रिलेटेड है, जैसे आपका जो पीएमजीएसवाई रोड का हो गया, मालिनी थन का हो गया, तो सब कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं बाउंड्री इशू का। तो सर अभी हमें खबर मिली थी कि हाल ही में एक सोर्सेज को दोबारा कि जो हाई पावर कमेटी बनाया गया है स्टेट अरुणाचल प्रदेश में, उनका रिपोर्ट ऑलमोस्ट रेडी है और मोस्ट प्रोबेबली आने वाले मार्च के सेकेंड वीक तक वो रिपोर्ट सबमिट करेंगे गवर्नमेंट को। तो as a spokesperson sir आप कुछ शेयर करना चाहेंगे, कितना बात हद तक सही है, काम कितना तक पहुंचा, अपडेट?
सी, Arunachal में under leadership of Shri Bamang Felix ji, government ने कमेटी बनाया है एंड उन्होंने बहुत ही uh, सही ढंग से लोगों को इन्वॉल्व कर कर, जो बाउंड्री एरियाज़ में जो लोग रहते हैं उनको इन्वॉल्व कर कर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को इन्वॉल्व कर कर, पुलिस को इन्वॉल्व कर कर, एडमिनिस्ट्रेशन को इन्वॉल्व करके, सीबीओस को इन्वॉल्व करके उन्होंने सिटिंग्स बैठा है। अरुणाचल के तरफ से वो अपना पक्ष रखेंगे। आ, वो आ, वो भी मेरे ख्याल से वो भी ऑलमोस्ट रेडी पे है। सो असम साइड ऑल्सो उन लोगों का वर्किंग है। तो at the same time my view point will be a personal view point, not as a spokesperson. जो बरदोलोई कमेटी ने जो रिकमेंडेशन पहले दिया है उसको नहीं मानते हुए जो जहाँ है उसको मानना चाहिए। और Assam government is also I think on a very positive note. First time ऐसे हमको तो देखने को मिला उस दिन भी। We had a meeting with Dhemaji MLA, we had meeting with your Silapathar MLA and adjoin जो नवबोसिया कॉन्स्टिट्यूएंसी का एमएलए से भी मीटिंग हुआ। सब कोई तैयार है because at the same time we are having BJP government in Arunachal, BJP government in Assam, and plus दो both the CM are on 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 a very good note. So इसका फ़ायदा अरुणाचल गवर्नमेंट को, अरुणाचल के पब्लिक को ज़रूर मिलेगा। और जो सही मेरा तो ये मान के चल मैं चल रहा हूँ कि जहाँ तक अरुणाचल के लोगों का खेती बाड़ी है, जहाँ तक अरुणाचल के लोगों का ज़मीन है, वो अरुणाचल को मिलना चाहिए और जहाँ असम का है उसको असम को मिलना चाहिए। ऐसे नहीं है कि जहाँ अरुणाचल का खेती है उसको भी असम को दे दिया जाए, जहाँ असम का खेती है उसको भी अरुणाचल ले लिया जाए, ऐसे नहीं। जिसका जहाँ है वो उसे मिलना चाहिए। इस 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 डायरेक्शन में ही अभी काम चल रहा है।
जी, और सर अगर हम देखें अगर मैप वाइज तो दस से भी ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट आसाम को टच करती है, लेकिन ज़्यादातर हमें पाँच से ज़्यादा जो डिस्ट्रिक्ट्स है उसमें थोड़ा डिस्प्यूट्स देखने को मिलता है। आए दिन सोशल मीडियाज़ में वीडियोस वायरल होता है, इवन आसाम का न्यूज़ चैनल वगैरह वहाँ से भी काफ़ी वीडियोस वायरल होता है। तो sir you as a representative of concern या पी का, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट के आप स्पोक पर्सन भी हो, तो क्या मैसेज या फिर कुछ सजेशन देना चाहेंगे ताकि जब तक एक परमानेंट सोल्यूशन आता है तो लोग भी शांत बनाए रखें, पेशेंस बनाए रखें? सर
सी स्पेशली लड़ने से, झगड़ने से कुछ भी हासिल नहीं होगा। और जब सरकार के लेवल पे, जब एक बहुत ही अच्छे लेवल पे एक बातचीत का माहौल अभी तैयार है, एंड मैं, मैंने कहा कि इस, this is, this will be history of Arunachal and Assam कि दो सीएम जो बोल रहे हैं कि हम लोग बैठ के बात को सुलटाएंगे, और बैठ के जब बात सुलटेगा, दोस्ती यारी में जब बात सुलटेगा, असम और Arunachal we are interdependent to each other. ऐसे नहीं है कि Arunachal भी असम का इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करता है। असम से हमारा इधर सब्जियां आती हैं, असम से हमारा इधर में बहुत सा रॉ मटेरियल्स है जो असम से हम लोग प्रोक्योर करते हैं। रेसिप्रोकेट हम लोग भी उन लोगों को उधर टूरिज्म के लिए जाते हैं, हम लोग भी उन लोगों को उधर ट्रांसपोर्टेशन के लिए जाते हैं। Reciprocate we are dependent dependent to each other. And plus हमारा जो भाईचारा है वो असम का और Arunachal का जो बॉन्डिंग है अभी से नहीं है, बहुत ही पुराना बॉन्डिंग है। And we should maintain this bonding. At the same time leadership are ready to cooperate each other. So we as a public, as a common citizen of Arunachal Pradesh, we should wait and uh, let the outcome, uh, उनका जो भी आउटकम आएगा उसे हमें स्वागत करना चाहिए। मेरे हिसाब से it's perfectly going on very good note. So Bamang Felix साहब ने एक बहुत ही अच्छा काम किया है। Arunachal के जितना किसी को छोड़ा नहीं है, सबसे उन्होंने बात करके Arunachal का पक्ष वो असम गवर्नमेंट के साथ रखेंगे, और हम लोग जो भी पक्ष रखेंगे असम गवर्नमेंट भी रेसिप्रोकेटली हम लोगों की बात को भी वो सुनेगा, ऐसे लगता है।
Ji sir, thank you sir.
Thank you so much, thank you.